असलाम लेकॉम गुंदल मार्केटिंग से आर्जव भट्टी आपके खिद्दत में हाजिर और मैं हूं मौझूद जी 13 में जी हां CDX sector G13 ब्रेंड न्यू घर के साथ और जब इस घर की डामेंशन की बात करें तो यह है 30 by 60 मर्ला में बात करें तो साथ मर्ले का खुब्सूरत बनावा यह घर है लोकेटिड है G13 में प्राइम लोकेशन है बिल्कुल साथ इसके पार्क है मॉस्क है कमर्शल एरिया मार्क और अमेरिकन ग्रास लगाया वाय जी वह आपको नज़र आ रहा है फ्रेंड एलुएशन की बात करें तो आपको जो है टाइल का काम ग्रे स्ट्रॉक्शर के साथ और जो कॉम्बिनेशन है ब्लैक ग्रे और जो वुड टाइप जो यहां पर टाइल्स लगाई है तो इसका आ एंटर होंगे और यह थोड़ा सा मैं उंचा इसलिए बोल रहा था कि बाहर कुछ कंस्रॉक्शन चल रहा है तो हवाज आप तक सही पहुंचे एंटर हों तो लेफ पे यहां पर आपको यह मिलेगा अंडर ग्राउंड वाटर टेंक बोरिंग ताके पानी किसी किसम का कोई इ तो भी आप यहां पर देखें उपर आप देखें सीलिंग का काम जो पोर्च है उसका फ्रंट लुक बहुत ही खुब्सूरत बिसमिल्ला की एक यहां पर सिंडरी लगाईगी है और वाल पिर लगाया वाया उसके साथ वुडबग हुआ है व्यूर्स में स्टार में आपको यहां से कुनेक्ट की जाती है ताकि आपको ताजा हवा मिल सके तो यह थ्रू आउट पूरे घर में आपको मिलेगा दो एक्सेस है इस घर की एक जो है वो ड्राइंग रूम जो यहां से एंटर सकते हैं कार पोर्च से और दूसरी जो है यह में एंटरस है बहुत का और टॉप क्वालिटी के जो ब्रैंड है वो इस घर में इस्तमाल किया गया जो कि मैं आपको डिटेल्स बताऊंगा स्टार्ट में जब आप एंटर हो तो राइट साइड पे आपको सेडिया मिलती है जो के उपर बाले पोर्शन पर लेके जाती है आप इसको पार्टिश से भी पढ़ सकते हैं यहां मैं दिखाओं तो यह देखिए एक तो पाइन जो है हमारी वो जो वुड है और मैंने इसकी सारी जो डिटेल्स है वो भी लेके रखी है यह ये येलो पाइन यह जो वुड है यह उसका ब्रैंड है जो यहां पे इस्तमाल किया गया है अच्छा यह वॉल पेपर आप देखिए उसके अंदर एलेडी जो है वो लगाएगी है प्लांट्स यहां पर मौजूद हैं ब्लैक कलर के जो टाइल्स है वो फ्रंट पर इस्तमाल किया गया है और जब आप घर के अंदर एंटर होंगे तो एक दम व्यू तबदील हो जाएगा क्यों काफी वाइट उपर अगर इसकी में सेलिंग आपको दिखाऊं तो यहां पर फानू साब देखें और बहुत ही स्पिस्टिकेटिड जिसे कहते हैं वेस्टरन टच लिया गया है इसकी सेलिंग में इसके बिल्कुल साथ ड्राइंग रूम जब मैंने वीडियो स्टार्ट किय तो मैंने बाहर से आपको दिखाया था कि यह भी इसकी सेस है तो आप देखें यह फ्रेंट बिंडो है जो कि बाहर में कारपोर्ज की जानेब खुलती है यहां पर फिर एक कापको वाल पेपर मिलेगा और साथ में लेडी लाइट और वुड वर्क हुआ वा इसकी भी आप स सिलिंग देखें तो सिलिंग के अंदर भी उन्होंने वुड का इस्तमाल किया गया है कुछ नक्षो निगार बनाएगे है अचा पार्टिशन के लिए लोगों ने यहां पर कुर्टन वगारा के लिए चीजे बनाई होती लेकि इन्होंने यहां पर दोर्स दिये गए है तो डिफरेंट वाल पेपर्स जो है वो यूज किये गए है और तमाम जो बेडरूम की फ्लोरिंग है उसमें टाइल के साथ साथ ब्लैक मार्बल का कट इस्तमाल किया है जो बॉडर है वो भी ब्लैक यूज किये गए है तो इसको मजीद खुबसूरत बनाते है अब बाहर के जा सो कसा जो है उसकी वेंटी इंगों यूज की है यहाँ पर और जो प्ट गारार की जूज की है और आब के देखें तो जो जी यहे जुख री बाहर के साथ है जो दूसरा गडरूम है जी इस घर का काफी वाइड लकुषरी बैड्रूम कुबट्च जैसे प्रृट्रूम में और फिर आपके सामने विंड़ो और यहां पर कासा की वेंटी और पोटा उसके यहां पर सेनीरी जो है उसको योज किया गया एक अच्छी सी नजर हम बाहर की जाने भी मार लिते हैं तो हम यहां भी दिखा दें आपको कि यह जो बैक साइड है इस घर की जहां पर आपको गीजर लगवा मिलेगा पांच से छे फूट चुड़ाइक पर यह वाशिंग एरिया है अब टू यू आप इसको कैसे यूज़ करते हैं So viewers यह हो गया इसका दूसरा बेडरूम आएए आपको इस 30x60 पे बनेवे खुबसूरत घर का खुबसूरत सा किशन दिखाओं तो किशन की जब आप फ्लोरिंग देखेंगे तो यहां पर टायल वर्क आपको डिफेंट नजर आएगा जो मेरे बैक साइड पर आप बाल्स जो आजकल कबर सेल रहे हैं ऐसा कसर गाड़ियों की डिगी में लगावा था और एक चीज यह देखिया यह आजकल बहुत इन है कि कम जगा पर ज्यादा समान आप कैसे ला सकते हैं तो यह सब तर चीजे यहां मौजूद है और अगेन इसका भी अगर मैं आपको डोर दिख गर है जो मैं आज आपको विजिट करवा रहा हूँ आईए जब हम उपर की जाने बढ़ें तो ग्रिल्स जो है उनसके उपर भी जो पेंट और आर्ट वर्क हुआ है बहुत खुबसूरा थ्रू आउट पूरी वाल्स पे वाल पेपर और उसके साथ वुड के पीसिस आप द अज़ा दगावा है और मार्बल के बाद जो ही आप फर्स फ्लोर पहेंगे तो इसकी भी टाइल वर्क आप देख सकते हैं अचा विज जो कार पोर्च है यह मैं उसके ऊपर खड़ावा हूँ जो कार पोर्च की छट थी तो वहां एक छोटा सा रूम दिया गया है जिसके सा चोटा सा बेडरूम कह लें यह एक एक्स्ट्रा रूम कह लें जिसमें आप देखें कि सामने विंडो है जो बाइर की आपको व्यू भी दे सकता है अचा दूसरा मैं आपको कुछ टैरस भी विजट करवा दूँ जी आईए इस घर का अगर एक्सेस की बात की जाए तो मैं जिस तरफ इशारा कर रहा हूं में डबल रोड है वहां से हम एंटर हुए है तो आप इस घर में पहुंच सकते हैं और अगर मेरे कैमरामें थोड़ा सा इसको घुमा दें तो आप यह चोग भी दे सकते हैं यहां पसे भी पादवाला यह घर सामने इसके पार्क मॉस्क और मार्किट भी मौजूद है तो यह हो गया इसका चोटा सा एक रूम यहां इसको बेडरूम ही कहलें अप टू यू है सामने जो यह आप एंटर होते हैं फर्स फ्लोर पे तो आपको उपर का ड्राइंग रूम मिलेगा ड्रा यहां पर पार्टिशन के लिए यहां पर जो आप देखते हैं कि इन्हों ने इसको वुड वर्क के साथ साथ दोर्स दी और साथ यह देखिए विंडोस में यहां भी आप कुछ अपने गुल्दान और चीज़ें रख सकते हैं टीवी लाउंच है टीवी लाउंच में वाल खुबसूरती से यानि जो इंटेरियर जिसने डिजाइन किया है बड़ी महारत से चीज़ों को यूटलाइज किया है 30 बाइ 60 में पहला बैडरूम उपर की जानेब आप देखेंगे तो अगेन यहां पर यह लोका आपको मिलेगा साथ में आपको कबर्ड मिलेंगे पूरी वाइट और ब्लैक टाइल का कॉंबिनेशन मिलेगा इसी तरह जो सेकिंड बैडरूम है वहां पर भी आपको कबर्ड राइट साइट पे आपको के वह वो वाश्रू पोर्टा की चीज़े आपको लगी यहां मिलेंगी और टाइल वर्क आप देख सकते हैं यूनीक स्विस् अच्छी भी आप नजारा ले सकते हैं बैक साइट का अरिया और इसके ओपर गीजर भी लगावा है आईए अब आपको इसका किच्छन और फिर इसके बाद मम्टी और टॉप रूफ की जानेब आप बढ़ेंगे तो विर्ज किच्छन अगें किच्छन में आप दाखिल हो कबर्ड में जो साथ साथ एक में हब बनाया गया था जहां से हवा को जो है वो एजिली पूरे घर में दाखिल हो सके तो हर कमरे की हर बैडरूम की हर किच्छन की जो एक विंडू है वो उस डग की जाने खुलती है ताके वेंटिलेशन असानी से हो सके सो वियोर्स अब मैं आपको लेके जाओंगा इसके टॉप फ्लोर की जाने इतना अच्छा बनावा घर बहुत मुश्किल से मिलता है सो आई होब के जो लोग मुझे ये कॉमेंट्स में कहते हैं के जी अच्छा बनावा मेयारी घर दिखाएं सो ये टॉप कॉलिटी की चीजें इसमें मौजूद हैं और उसी तरह इसको कंस्ट्रक्ट किया गया है जो ही हम ऊपर आते हैं तो एक और छोटा सा रूम जिसको मैं वाश रूम कहता हूं और इसकी मुझे टाइल्स पाकी सबसे बहुत ज्यादा अट्रेक्ट की हैं ये साइल्स उसी तरीके से सब चीजें और कबर्स रखी गई हैं जो नीचे आपको बैट रूम मेलती हैं अब आपको इसका मैं जो च्छत है वो विजट कर वादू तो ये जो है ओपन एरिया बैक साइट जहां पर आपको जो है वो कंक्रीट का बनावा वाटर टैंक मिलेगा और यह इसका ओवराल व्यू है जो मैंने आपको बताया था मागला व्यू मागला साइट की तरफ तो यह आपको देख रहे हैं सामने मागला की पहाडियां है इसके बिल्कुल साथ पार्क मॉस्क और मार्केट चंद कदम के फासले पर तो यह लुकेटिट एजी 13 पर मैं जानने के लिए राप्ता कीजिए इन नमबर से